दिल्ली में आज CISF के कार्यक्रम में India TV के Editor-in-chief Rajat Sharma को सम्मानित किया गया। पिछले तीन वर्षों से CISF अपने जवानों के लिए एक मोटिवेशनल प्रोग्राम करती है। इस कड़ी में आज India TV के Editor-in-chief Rajat Sharma को जवानों को मोटिवेट करने के लिए आमंत्रित किया गया था। इस कार्यक्रम में उन्होंने अपनी जिंदगी के तजुर्बों को जवानों के साथ साझा किया। इस दौरान India TV के Editor-in-chief Rajat Sharma से जवानों ने भी सवाल जवाब किए।
पुनः अतिरिक्त महानिदेशक महोदय से आग्रह है कि आज के विशेष अतिथि श्री हेमंत शर्मा जी को स्मृति चिन्ह प्रदान करें।
CISF जवानों के साथ India TV के Editor-in-chief Rajat Sharma को सम्मानित किया गया। हालाँकि यहाँ पर इन जवानों को मोटिवेट किया गया, मोटिवेशनल प्रोग्राम आयोजित किया जाता है CISF की तरफ से, जिसमें आमंत्रित किया गया था India TV के Editor-in-chief Rajat Sharma को।
सदा हमारा मार्गदर्शन करते रहेंगे।
सर, आप इतने बड़े-बड़े पर्सनालिटीज़ का इंटरव्यू लेते हैं, अपने उनको सवालों से घेरते हैं, तीखे-तीखे सवाल बड़े ही आसानी तरीके से पूछ लेते हैं, तो इंटरव्यू लेने से पहले आप उसकी तैयारी कैसे करते हैं और कितनी करते हैं?
काफ़ी तैयारी करनी पड़ती है। जैसे वकील अपना केस तैयार करता है ना अदालत में जाने के लिए, वैसे ही मैं केस तैयार करता हूँ। कई कई लोगों के लिए तो दो दो तीन तीन करना दिन पढ़ना पड़ता है, कई लोगों के लिए एक दिन तो 24 घंटे तो मैं अपने आप को बिल्कुल बंद कर लेता हूँ। और जिस दिन aap ki adalat की रिकॉर्डिंग होती है सुबह 4 बजे उठता हूँ और मैं ये तैयार करता हूँ कि अगर मैंने ये सवाल पूछा तो उसको वो क्या संभावित जवाब दे सकते हैं, तो मैं उनके काउंटर में क्या पूछ सकता हूँ। इस तैयारी तो, और ये तैयारी ऐसी नहीं है कि कोई और कर दे, ये खुद ही तैयारी करनी पड़ती है। 22 साल हो गए, लेकिन आज भी जब रिकॉर्डिंग होती है जिस दिन, तो दिल बहुत घबराता है, बहुत डर लगता है और रिकॉर्डिंग के 4-5 मिनट पहले तक माथे पर पसीना होता है कि पता नहीं आज पूछ पाऊंगा कि नहीं पूछ पाऊंगा।
CISF के एक जवान ने पूछा कि वो दुनिया के साथ कदम से कदम मिलाकर चल सकें, इसके लिए क्या करें? तो India TV के Editor-in-chief Rajat Sharma ने कहा कि CISF के जवानों को नहीं बल्कि देश और दुनिया को CISF के जवानों से सीखने की जरूरत है।
हम तो बड़े-बड़े नेताओं से, लोगों से सवाल पूछते हैं, बंद स्टूडियो में, सुरक्षित माहौल में, लेकिन आप लोग तो किसी भी समय अपने सीने पर आतंकवादी की गोली खाने को तैयार रहते हैं। आपका जीवन तो ये है कि जिसमें कभी भी कहीं भी मौत कहीं से आ सकती है। आपका जीवन तो ऐसा है कि चाहे एयरपोर्ट हो, चाहे कोई प्रतिष्ठान हो, वहां पर आपका मुकाबला तो सीधा-सीधा गोली से होगा।
इसलिए मैं आपको क्या सबक सिखाऊं, मुझे तो आपसे सीखने की जरूरत है। कोई गलत आदमी, कोई आतंकवादी, कोई दहशतगर्द आपकी आंखों से बच के नहीं निकल सकता। और जब तक आप ये काम मुस्तैदी से, चुस्ती से ये काम करते रहेंगे, तब तक मुझे लगता है कि इस देश की जनता आपको सलाम करती रहेगी। आपको और कुछ करने की जरूरत ही नहीं है।